हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, आप थम थंबनेल पे पढ़ चुके होंगे कि बिना पढ़े भी आप इंग्लिश में अच्छे नंबरों से कैसे पास हो सकते हैं। फ्रेंड्स, यहाँ पे ये मॉडल पेपर है और यही पेपर आपके बोर्ड के एग्ज़ाम में इसी प्रकार से प्रश्न पूछेंगे, तो इस मॉडल पेपर को आप एक बार ज़रूर देख लीजिएगा, ठीक है। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे ये उत्तर पुस्तिका, इस पे आपको जो long question है इसका आंसर आपको लिख के बताएंगे कि आप बिना पढ़े भी आप आंसर कैसे लिख सकते हैं। तो फ्रेंड्स, आपसे फिर इतना निवेदन करते हैं कि आप वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा, जिससे आप बोर्ड के एग्ज़ाम में अच्छे नंबरों से पास हो सकते हैं। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे क्या है कि जैसे आपको कुछ बहुविकल्पीय प्रश्न होंगे। देखिए आपको यहाँ पे पार्ट ए वाला बताते हैं कि इसमें कुछ बहुविकल्पीय प्रश्न होंगे। आपको इसका कुछ ट्रिक बता देते हैं बहुविकल्पीय प्रश्नों को हल करने का। देखिए फ्रेंड्स, बहुविकल्पीय प्रश्न जब आप हल करेंगे, आप मान लीजिए कि आपको कुछ नहीं पता होता है, तो आप बहुविकल्पीय जो मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन होगा आप इसको लास्ट में कीजिएगा। कब करना है आपको? लास्ट में, ठीक है। अब लास्ट में किस लिए कह रहे हैं आपको? इसलिए कह रहे हैं फ्रेंड्स कि आपको हो सकता है कि जो बगल में फ्रेंड्स जो स्टूडेंट बैठा हो सकता है कि आपको कुछ हेल्प कर दें या आपको किसी और माध्यम से आपको हेल्प मिल सकता है। आप इस बात को समझ सकते हैं, आप पेपर दे रहे हैं तो कहने का मेरा मतलब क्या है। अब फ्रेंड्स आपको बताते हैं कि लॉन्ग जो क्वेश्चन है उसका आंसर आप ट्रिक से कैसे, आपको कुछ नहीं आता है तो long question का आंसर कैसे आप लिखेंगे, ठीक है। देखिए फ्रेंड्स, ये पार्ट बी है जो कि आपको इसमें से एक पैसेज दिया है, ठीक है। इस पैसेज को आपको ध्यान से पढ़ना है और इसमें जो क्वेश्चन है उसका आंसर देना है, ठीक है। इस पैसेज को यहाँ से लेके आप लास्ट तक ध्यान से पढ़ लीजिएगा, ठीक है। पूरा लास्ट तक ध्यान से पढ़ लीजिएगा। पढ़ने के बाद यहाँ पे फ्रेंड्स आपसे चार क्वेश्चन पूछा जाएगा, जो प्रत्येक कितने नंबर का रहेगा आपका, दो नंबर का, ठीक है, प्रत्येक दो नंबर का, और डी वाला है जो आपका एक नंबर का रहेगा, यानी कि दो दो चार दो छः सात नंबर का ये पैसेज पहला वाला इसी तरह आएगा, ठीक है फ्रेंड्स। अब देखिए इसमें से जैसे पहला वाला आंसर है who whom does the statue of statue of liberty represent करता है। अब देखिए जैसे इसका हमको कुछ पता नहीं कि इसका आंसर कैसे लिखना है, तो देखिए पहले यहाँ पे साफ सुथरा पहले पेज पे बहुत साफ सुथरा यहाँ पे लिखिएगा पार्ट बी। देखिए जैसे फ्रेंड्स बता रहे हैं उसी तरह आप यहाँ पे निकाले पार्ट बी है, ठीक है। यहाँ पे क्वेश्चन नंबर डाल लीजिएगा, ठीक है। अब यहाँ से एक लाइन छोड़ के यहाँ पे क्वेश्चन ब्लैक पेन से डालिएगा ये सब, ठीक है। क्वेश्चन नंबर, ठीक है, कौन सा है, पहले का है। देखिए जैसे बता रहे पहले एक खल देख लीजिए, फिर उसके बाद इस आंसर निकालना बता रहे हैं आपको। पहला है, यहाँ पे पहला लिखिएगा, और पहले का कौन सा कर रहे हैं आप, पहले का ए कर रहे हैं, तो यहाँ पे बगल में आप इस तरह साफ सुथरा कोष्टक बना के इस तरह ब्लैक पेन से ए लिख लीजिएगा, ठीक है, पहले का ए है। अब यहाँ पे फ्रेंड्स लिखिएगा आप आंसर, यहाँ पे आप आंसर लिख लीजिएगा। अब देखिए जैसे इसका आंसर आपको कुछ पता नहीं है तो देखिए आप क्वेश्चन से आंसर बनाना जानेंगे आप। देखिए जैसे पहला पूछा है कि whom does the Statue of Liberty represent, तो देखिए यहाँ से सिर्फ स्टार्टिंग का ये छोड़ दिया जाता है, फिर यहाँ से लिखिए द, लिखिएगा द, जैसे बता रहे हैं फ्रेंड बस उसी तरह आप बस जान लीजिए, फिर इसके बाद तो आपको इंग्लिश में पास होने से कोई नहीं रह सकता है, ठीक है, ऑफ लिबर्टी, ठीक है।
Liberty represent present, इतना लिख लीजिए। क्वेश्चन से ही इसको छाट लीजिएगा, यहाँ से लेके यहाँ तक लिख लीजिए, बस स्टार्टिंग है जो क्वेश्चन शब्द रहता है उसको छोड़ दिया जाता है। अब देखिए फ्रेंड्स, अब इसमें से क्या करना है आपको। अब देखिए आप यहाँ तक तो लिख लिए हैं। अब यहाँ पे देखिएगा कि when we enter New York brother first, अब यहाँ पे देखिए स्टैचू ऑफ लिबर्टी। अब यहाँ से क्या कीजिएगा, जो यहाँ पे आपका कॉपी है फ्रेंड्स, यहाँ से लेके यहाँ तक लिख लिए हैं आप। लिखने के बाद आप क्या कीजिएगा, यहाँ से आप थोड़ा सा ऐसे डैश डाल के बस अब क्या कीजिएगा आप कि यहाँ से लेके आप पूरा यहाँ तक, ठीक है, यहाँ से लेके यहाँ तक पूरा आप लिख लीजिएगा, पूरा एक पैराग्राफ ही यहाँ पे लिख लीजिएगा, ठीक है। यहाँ से लेके पूरा long question का ऐसे ऐसा डॉट डॉट करके पूरा लिख दीजिएगा, साफ सुथरा, काट पीट उसमें मत कीजिएगा, तो आपका ये पूरे दो नंबर इस पर मिलेगा फ्रेंड्स, ठीक है। इसलिए कि वो एग्जामिनर जो रहता है आपका स्टार्टिंग वाला ही स्टेप देखता है, तो आपका क्वेश्चन जो पूछा है उसी का आंसर यहाँ पर लिखे हैं आप। लिखने के बाद आगे थोड़ा सा यही लिख देंगे स्टेचू, स्टेचू संबंधित है, तो आपको पूरे के पूरे दो नंबर मिलेंगे। जैसे बताएँ फ्रेंड्स, इसी तरह हर प्रश्न के साथ आपको करना है, ठीक है। अब देखिए जैसे दूसरे प्रश्न का आंसर आपको लिखना होगा, देखिए यहाँ पे अब दूसरा नंबर भी है, ये भी आपका दो नंबर पे है। यहाँ पे करेगा what is meant by underline portion. Underline portion का मतलब हुआ कि जहाँ भी ये अंडरलाइन किया गया है इसका आपको अर्थ बताना है, ठीक है। अब क्या कीजिएगा फ्रेंड्स कि जो यहाँ पे लिखा है, यानी क्वेश्चन में जो लिखा है और अंडरलाइन वाला पूछ रहा है, तो पूरे अंडरलाइन को यहाँ से लिखिएगा पहले। देखिए कैसे लिखना है आपको, पहले हेडिंग के तौर पर क्वेश्चन नंबर डालिएगा आप, फिर इसके बाद आपको क्या करना है, हेडिंग मतलब क्वेश्चन नंबर इस तरह डाल के वन का बी कर लीजिएगा, और जो अंडरलाइन पूरा पोर्शन किया है पहले इसी को लिख लीजिएगा, ब्लैक पेन से ही लिख दीजिएगा, किसी पेन से, ब्लू पेन से ही लिख लीजिएगा। यहाँ तक पहले लिबर्टी लिख लीजिएगा। कैसे लिखेंगे देखिए, लिख के आपको बताते हैं। यहाँ से आप क्वेश्चन नंबर यहाँ पर डाल लीजिएगा, डालने के बाद मतलब जगह छोड़ के अपना डालिएगा, यहाँ पर लिखिएगा liberty, liberty was packed, packed into twenty लिख लिया क्रेट। देखिए फ्रेंड्स इसी तरह इसको पूरा यहाँ तक लिखने के बाद अब देखिए फ्रेंड्स क्या करना है, इसका पूछ रहा है अर्थ, तो इसके बाद लिखिएगा यहाँ से, देखिए आप यहाँ बट यहाँ से लिखिएगा, यहाँ से लेके जहाँ तक फुल स्टॉप पूरा ये लाइन इसमें भर दीजिएगा, पूरा यहाँ से लेके आप पूरा इसके सामने वाला जो लाइन है पूरा भर दीजिएगा, ठीक है। आपको इस पर पूरा दो का दो नंबर ही मिलेगा, ठीक है फ्रेंड्स। अब देखिए जैसे अगला वाला करना है, how did America collect. अब देखिए हम America collect money to install the statue. अब देखिए यहाँ पे जहाँ पे इस पैराग्राफ में आपको, ठीक है, ये वाला शब्द मिल जाए अमेरिका कलेक्टेड मनी इंस्टॉल, उसके सामने वाला पूरा पैराग्राफ ही लिख देना है, ठीक है, पूरा पैराग्राफ लिख देना। यहाँ क्वेश्चन नंबर डालना, क्वेश्चन नंबर डाल के और जो अमेरिका वाला है पूरा यहाँ से आप आंसर लिखने के बाद पूरा ये लाइन आप इस तरह भर देना, ठीक है, और साफ सुथरा बस लिखना फ्रेंड्स, ठीक है। तो इस प्रकार से आप इसका आंसर आसानी से जितने भी long question रहेगा इस तरह देना है, ठीक है।
अब देखिए चलिए अगले प्रश्न को बताते हैं कि अगला प्रश्न आपको कैसे करना है। देखिए फ्रेंड्स, ये चार नंबर का आपका प्रश्न रहेगा। आपको एक देखिए लेटर लिखने के लिए कहेगा, दूसरा एप्लीकेशन लिखने के लिए कहेगा। तो इन दोनों में जो आपको याद होगा तो ठीक है, लेकिन हमको तो कुछ पता है नहीं अंग्रेजी के बारे में, फिर भी हम कैसे पास करेंगे। देखिए फ्रेंड्स, इसमें थोड़ा सा आपको क्या करना पड़ेगा ना कि मान लीजिए एप्लीकेशन लिखना आपको बताते हैं। देखिए फ्रेंड्स, इसका एक पैराग्राफ होता है एप्लीकेशन का, ये थोड़ा सा आपको हल्का सा बस याद होना चाहिए, यहाँ से लेके ये पैराग्राफ यहाँ तक याद होना चाहिए, ठीक है। यदि पैराग्राफ ये याद है तो कोई भी एप्लीकेशन, किसी चीज़ पे एप्लीकेशन आपसे पूछता है तो ये पैराग्राफ यहाँ तक लिखिए। और यहाँ पे सब्जेक्ट जिस पे पूछेगा, फीवर पे पूछ रहा है, फुल फी कंसेशन पूछ रहा है, जिस पे पूछेगा ये यहाँ पे लिख लीजिएगा। लिखने के बाद क्या करना है फ्रेंड्स, देखिए अब इसके आगे हमको कुछ नहीं आता है तो यहाँ से क्या कीजिए, किसी भी पैराग्राफ जो पैसेज देगा, इस वाले पैसेज से या पीछे एक पैसेज दिया था उस पैसेज से बीच में से कहीं से भी उठा के, मान लीजिए यहीं से उठा के पूरा लास्ट तक भर दीजिएगा, यहाँ से लेके यहाँ तक पूरा भर दीजिएगा, ठीक है। आप यहाँ से लेके भर दीजिएगा। याद हो गया तो अच्छी बात है, नहीं याद है तब बता रहे हैं फ्रेंड्स, जिसको कुछ नहीं आ रहा है उसके लिए है, ठीक है। किसी भी प्रश्न का आंसर मत छोड़िएगा, तो पूरा यहाँ तक भर दीजिएगा। लास्ट में योर्स ओबीडिएंटली नाम नहीं लिखना है आपको तो एक्स वाई जेड लिखिएगा और डेट, जिस डेट को आपका पेपर हो रहा है वही डेट आप डाल दीजिएगा, ठीक है। इस प्रकार से आप एप्लीकेशन को अच्छी प्रकार से हल कर लीजिएगा, जैसे बताएं फ्रेंड्स इसी तरह बोर्ड के एग्जाम में कीजिएगा। आपका चार नंबर है फ्रेंड्स, तो इस पर आपका कहीं भी चार नंबर में से आपको दो नंबर तीन नंबर आसानी से एग्जामिनर दे देता है, ठीक है। अब चलिए फ्रेंड्स, अब अगले नंबर के सवाल को देखते हैं, उसको कैसे आप हल करेंगे। देखिए फ्रेंड्स, आपका तीसरा नंबर का सवाल है जो छः नंबर का पूछेगा। अब देखिए इसमें इसको कैसे आप लिखेंगे। Write a report on the craft exhibition, यानी इस पे लिखना है in the your school in the about अस्सी से सौ वर्ड्स में लिखना है, ठीक है। जिसका हिंट्स दिया है वेन, आपको हेडिंग बनाना है। दूसरा हेडिंग इन एग्रेशन सेरेमनी, ये सब क्या बनाना आपको हेडिंग बनाना। देखिए इस प्रश्न को करना रहेगा तो कैसे करेंगे आप, यहाँ पे लिखिएगा क्वेश्चन, जैसे बताएं फ्रेंड्स उसी तरह आप लिख दीजिए, एग्जाम एक नंबर भी नहीं कटेगा। यहाँ पे लिखिएगा क्वेश्चन, यहाँ पे लिखिएगा नंबर, कौन सा क्वेश्चन है, तीसरा है। तीसरा का अब देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे लिखिएगा आप आंसर, ठीक है, जगह छोड़ के यहाँ से लिख दीजिएगा आप आंसर लिखिएगा। आंसर लिखने के बाद ये सब ब्लैक पेन से लिखिएगा। अब देखिए किस पे लिखना है आपको, जो यहाँ पे रहेगा जिसके बारे में लिखना है वो लिख दीजिए। यहाँ पे लिखा है क्राफ्ट, तो यहाँ पे लिखिए क्राफ्ट, ठीक है, X B T I O N, इस तरह लिख लीजिए। लिखने के बाद देखिए इस ब्लैक पेन से थोड़ा ऐसे कर लीजिए। अब देखिए यहाँ पे हिंट्स दिया है आपको, तो हेडिंग सब दे दिया है, आप हेडिंग पे ही लिखना है, पहले ब्लैक पेन से यहाँ पे हेडिंग डालिएगा वेन, ठीक है, अब यहाँ पे कर लीजिएगा। अब जो लिखा रहेगा पहला शब्द को यहीं पे लिखिएगा, C R A F T, ठीक है। जो बता रहे हैं फ्रेंड्स, इसी तरह आप यदि नहीं आ रहा एग्जाम में लिख के चले आइएगा, एक नंबर भी आपका नहीं करेगा, इसको लिखिएगा। फिर इसके बाद देखिए, अब इसके बारे में तो हमें कुछ पता नहीं है, क्वेश्चंस आपका इतना लिख चुके हैं, अब इसके बारे में कुछ पता नहीं तो अब क्या करेंगे, आप सीधे पैराग्राफ पे आ जाइएगा, जो बड़ा वाला पैराग्राफ दिया है उसी पैराग्राफ में आ जाइए, इस वाले पैराग्राफ या दो तीन पैराग्राफ आपका दिया है फ्रेंड्स, उन दोनों पैराग्राफ में से ही छाट लीजिएगा। देखिए मान लीजिए ये भी आपका पार्ट ए में एक पैराग्राफ देगा आपका, इसी में से कहीं से भी छोटा सा मान लीजिए यहीं से लिख दीजिए, यहाँ से पकड़िएगा और जहाँ पे फुल स्टॉप किया रहेगा, ठीक है, वहाँ तक फुल स्टॉप तक इसको पूरा यहाँ से लेके यहाँ तक लिख लीजिएगा। देखिए कहाँ पे लिखेंगे, ये कॉपी आपका है, यहाँ पे लिखे वेन के बारे में, इसके आगे उसी तरह पूरा यहाँ तक भर लीजिएगा, ठीक है, लिख लेंगे आप। लिखने के बाद अब फ्रेंड्स क्या करेंगे कि दूसरा नंबर का देखिए आपके सामने ये दूसरा नंबर का क्या है, अब ये हेडिंग है, इसका हेडिंग इसी प्रकार से यहाँ पे डालिएगा आप, ठीक है, यहाँ पे हेडिंग डाल लीजिएगा। देखिए बता देते हैं, यहाँ पे आप जगह छोड़ के थोड़ा सा हेडिंग डाल लीजिएगा, ये आप हेडिंग डाल लीजिएगा, ठीक है, अच्छे से। और डालने के बाद देखिए क्या करना है आपको, अब यहाँ पे हेडिंग डालेंगे, ये ब्लैक पेन से डालिएगा। अब जब लिखना है तो फिर इस शब्द का प्रयोग कीजिएगा, जिस पे आपको लिखना होगा राइटिंग रिपोर्ट ना, तो उसी को बार बार हेडिंग बनाइएगा। देखिए ये हेडिंग बन गया, ये तो दिया रहेगा आपके। और यहाँ पे लिखिए क्राफ्ट, क्राफ्ट लिखिएगा, ठीक है। फिर इसके बाद ये लिख लीजिएगा। फ्रेंड्स आप प्रश्न से ही आंसर निकाल लेंगे। इस तरह करने के बाद अब किसी दूसरे पैराग्राफ से आंसर उठाइए, उसी से उठा लीजिएगा, बीच में कहीं से भी यहाँ से मान लीजिए, और जहाँ पे फुल स्टॉप रहेगा, ठीक है, जहाँ पे फुल स्टॉप देखिए यहाँ ये पूरा उसी में भर दीजिएगा, एकदम साफ सुथरा फ्रेंड्स, बस सिर्फ लिखिएगा, आपका एक नंबर भी नहीं कटेगा, ठीक है। इस तरह इसके आगे लिख लीजिएगा, आपके एक नंबर भी फ्रेंड्स नहीं कटेगा। और बता रहे हैं कि छः नंबर है तो आपको एग्जामिनर कहीं भी किसी तरह देगा तो चार नंबर तीन नंबर से कम नहीं देगा, ठीक है, यदि साफ सुथरा लिखेंगे तो, ठीक है फ्रेंड्स। अब देखिए फ्रेंड्स, अब अगले प्रश्न को आप कैसे करेंगे, ठीक है। देखिए मान लीजिए ये आपके सामने है, Rewrite the following sentences by changing into indirect speech. अब इसके बारे में हमें तो कुछ पता है नहीं कि इनडायरेक्ट स्पीच कैसे लिखेंगे। देखिए फ्रेंड्स, इसमें आपको करना क्या रहेगा, अब यहाँ पे जैसे लिखा है बस यहाँ से इन्वर्टेड कामा हटा के बस लिख दीजिएगा। देखिए कैसे लिखेंगे, यहाँ पे कीजिएगा आप, देखिए क्या है आपका, चलिए यहाँ पे बताते हैं आपको इस वाले पेज पे। देखिए यहाँ पे लिखा ना है इसका, यहाँ पे किरण है तो किरण लिखिएगा, किरण, और प्रश्न का आंसर एकदम साफ। देखिए अब यहाँ पे इनडायरेक्ट स्पीच में लिखना है ना, तो यहाँ पे लिखिएगा किरण। अब जब सेड टू आएगा फ्रेंड्स ना, तो इसको हटा दीजिएगा सेड टू को। अब देखिए यहाँ पे जो दिया प्लीज़ दिया है ना, तो यहाँ पे रिक्वेस्टेड कर लीजिएगा, खाली रिक्वेस्टेड, रिक्वेस्टेड कर लीजिएगा। और यहाँ पे प्लीज़ नहीं रहता फ्रेंड्स, और कोई शब्द रहता तो सेड टू को हमेशा किसमें बदलते हैं, टोल्ड में। इस किसमें लिखेंगे हमेशा सेड टू को टोल्ड में। इसके आगे जो लिखा रहा हर मदर, हर मदर लिख लीजिएगा। फिर ये कामा हटाइएगा, कामा हटाने के बाद डेट लगा दीजिएगा। क्या लगाएंगे फ्रेंड्स, आप यहाँ से कुछ नहीं रहेगा तो यहाँ पे आप डेट लगा दीजिए। डेट लगाने के बाद जो इसमें लिखा होगा सेम टू सेम वही उतार दीजिएगा। आपको दो नंबर का है तो यदि साफ सुथरा लिखेंगे तो एक नंबर एग्जामिनर जरूर दे देगा आपको, ठीक है। जैसे बता रहे हैं क्या करेंगे, यहाँ पे किरण है, यहाँ पे सेट टू है, यदि यहाँ प्लीज है तो रिक्वेस्टेड लिख लीजिएगा। फिर इसके बाद हर मदर इसी तरह लिखिएगा। फिर यहाँ से काम हटाने के लिए क्या करेंगे, टू लगा दीजिए। यदि यहाँ पे प्लीज है तो टू लगाया जाता है, ठीक है, ये पता होना चाहिए, टू लगाया जाता है। और इसके अलावा कोई और चीज़ है तो यहाँ पर क्या लगाएंगे, डेट लगाएंगे और सीधे इसके सामने जो अंदर लिखा होगा उसी को लिख दीजिएगा, ठीक है। अब जैसे देखिए, अब यहाँ पे जैसे आपको करना है बी वाला, ठीक, I know you very well, passive voice में करना, आप इसको कुछ पता नहीं है तो क्या करते हैं, बस इसमें ना स्टार्टिंग वाला को छोड़िएगा, बीच में जो यहाँ पे वर्ब रहेगा इसके बाद वाला शब्द एक दो एक दो शब्द को छोड़ के तीसरा वाला शब्द को पकड़िएगा, उसे ही स्टार्टिंग में लिख दीजिएगा। जैसे यू यहाँ पे कर लेंगे हम, यू करने के बाद अब क्या करेंगे, अभी यहाँ पे नहीं कुछ समझ में आ रहा तो इज एम आर को जोड़ दीजिएगा। तो देखिए यू के साथ आपको तो यू आर लगा दीजिएगा। फिर यहाँ पे नोन है तो नहीं समझ में आ रहा तो इसी तरह नोन लिख दीजिएगा, नो लिख दीजिएगा, ठीक है। फिर इसके बाद ये वाला शब्द है तो इसे ही लिख दीजिएगा, वेरी, ठीक है, वेल बाई, बाई देखिए ये बाई लगाना मत भूलिएगा, बाई और जो स्टार्टिंग वाला रहेगा उसे ही लिख दीजिएगा। आई है तो आई लिख दीजिएगा, यदि आपको पता होगा तो आई का तो मी हो जाता है ऑब्जेक्ट रूप में, ऑब्जेक्ट के रूप में, ठीक है फ्रेंड्स। ये उन लोगों के लिए जिसको अंग्रेजी में अभी तक कुछ नहीं पता है, जिसका आंसर उन लोगों को आता नहीं है, वो इन सभी प्रश्नों को कैसे करेंगे, ठीक है। अब देखिए फ्रेंड्स, जैसे इसका आपको लिखना है पंक्चुएशन द फॉलोइंग, इसका आपको लिखना है, इसके बारे में हमें कुछ नहीं पता है। तो देखिए अब क्या कीजिएगा, जब भी पंक्चुएशन रहेगा तो आप पहला जो लेटर रहेगा उसको कैपिटल में लिख दीजिएगा। ये तो समझ लीजिए जब पंक्चुएशन रहेगा तो पहला लेटर किस में लिखना है आपको, कैपिटल लेटर में लिख के फिर इसके बाद सेम टू सेम इसी तरह उतार दीजिएगा। गार्डनर सेड टू मी, फिर यहाँ से कामा लगा, डबल कामा इन्वर्टर, इसलिए इनडायरेक्ट स्पीच है, अरे डायरेक्ट स्पीच है तो इनडायरेक्ट में इस तरह इनडायरेक्ट है तो इसको क्या करेंगे, डबल इस तरह लगा देंगे आप। लगाने के बाद फिर इसमें जैसे कि तैसे उतार दीजिएगा। फ्रेंड्स प्रश्न छोड़ने से बढ़िया है कि आप इसको करके आइएगा, ठीक है। जिस तरह बता रहे हैं उसी तरह यदि इसको आप अपना लेते हैं नियम को तो आप ये एकदम फेल नहीं हो सकते इंग्लिश में, ठीक है। इस तरह करके आप इस तरह बंद कर दीजिएगा, ये पंक्चुएशन आपका हो जाएगा तैयार, ठीक है। इस प्रकार से करना है, ठीक है। अब देखिए जैसे फ्रेंड्स, अब देखिए ये आपका आता है चार नंबर का, English हिंदी दिया है, इसका english बनाना है। तो अब देखिए english बनाना है फ्रेंड्स, इसके बारे में हमें जब कुछ पता ही नहीं है तो हम करेंगे क्या। तो आप क्या कीजिए कि वही काम पैराग्राफ को ही उठाइएगा, उसी पैराग्राफ में से इसमें भर दीजिएगा पूरा। क्वेश्चन नंबर अच्छे से साफ सुथरा डालिएगा। साफ सुथरा क्वेश्चन नंबर डालने के बाद क्या करेंगे फ्रेंड्स, जो क्वेश्चन नंबर डाल लीजिएगा। अब उसका english का हिंदी बनाना है तो अब अरे हिंदी का english बनाना है तो यहाँ से कहीं बीच में से कोई एक पैराग्राफ उठा के और पूरा एक पेज लिख दीजिएगा, ठीक है। आ रहा होगा तो अच्छे से कीजिएगा, नहीं आ रहा होगा तो कहीं बीच में से उठा के पूरा पैराग्राफ आप भर दीजिएगा। आपको तीन नंबर चार नंबर का है तो चार नंबर में एक नंबर दो नंबर वो कहीं एग्जामिनर नहीं गया दे देगा एक दो नंबर, ठीक है। अब देखिए फ्रेंड्स, जैसे ही आपके सामने है कि इसका आंसर आप कैसे लिखेंगे। देखिए क्या है, जैसे मान लीजिए कि इसका आंसर हमें कुछ आता ही नहीं है तो इसका आंसर आप बोर्ड के एग्जाम में कैसे लिखेंगे। जैसे लिखा है mention very varieties of bread that are an essential part of celebration in Goa, या who was Anne Frank where Frank where did she write her diary. इसको चालीस से तीन से चालीस वर्ड में क्वेश्चन दिया है, इस मतलब कि क्वेश्चन का आंसर आपको तीस से चालीस वर्ड में लिखना है। अब इसके बारे में कुछ नहीं पता रहेगा फ्रेंड्स, तो देखिए आप क्वेश्चन से ही आंसर लिख लेंगे। आप बस ध्यान से देखिए कैसे करना है। जैसे यहाँ पे क्वेश्चन दिया है तो यहाँ से लेके आप पूरा इसको इसी तरह आप क्या करिएगा, उतार लीजिएगा। स्टार्टिंग में इसी शब्द को पूरा यहाँ से लेके यहाँ तक उतारिएगा, फिर वही काम पैराग्राफ उठाइएगा, एक पैराग्राफ में से बीच में से उतना लिखने के बाद जितना बताएं, अब पैराग्राफ में से कहीं भी उठा लीजिएगा। उठाने के बाद मान लीजिए यहीं से लेके और पूरा लास्ट तक आप भर दीजिएगा, ठीक है। तो आपका क्वेश्चन बन के तैयार हो जाएगा और इसका आंसर आप आसानी से दे लेंगे, ठीक है फ्रेंड्स। तो जैसे बता रहे हैं फ्रेंड्स उसी प्रकार से बोर्ड के एग्जाम में कीजिएगा। चलिए अगले नंबर के क्वेश्चन को बताते हैं कैसे हल करेंगे। देखिए सातवां नंबर का सवाल है, इस सवाल को आप कैसे करेंगे फ्रेंड्स, इसके बारे में हमें कुछ नहीं पता है। तो देखिए यहाँ पे लिखा है कि mention of few difference between a tiger in zoo and tiger in jungle about चालीस से चालीस वर्ड्स में लिखना है। मान लीजिए नहीं पता है तो देखिए write four lines of any poem. देखिए आप फ्रेंड्स चार लाइन का कम से कम तो पोएम याद ही कर लीजिएगा, लेकिन फिर भी हम मानते हैं कि हमें ये पोएम याद नहीं है तो क्या करेंगे। तो फ्रेंड्स देखिए आपके जो प्रश्न पत्र रहता है उसमें कहीं ना कहीं पोएम जरूर दिया रहता है। देखिए यहाँ पर ये दिया है आपका पोएम, ठीक है, और जो पोएम रहेगा आपका उसी पोएम को आप उसी में उतार दीजिएगा, ठीक है। छोड़ने से बढ़िया कि उसी पोएम को लिख के चले आइएगा। यदि इस पोएम को लिख देंगे तो देखिए आपका तीन नंबर का सवाल है ना, तो एग्जामिनर यदि अच्छा रहेगा, ठीक है, तो क्या करेगा कि तीन नंबर में आपको दो नंबर या एक नंबर आपको आराम से दे देगा, ठीक है। तो इस चीज़ को ध्यान दीजिएगा ज़रूर, ठीक है। आप किसी भी क्वेश्चन का आंसर छोड़ के मत आइएगा। अब देखिए फ्रेंड्स आपको सेंट्रल आइडिया लिखना है, ठीक है। अब सेंट्रल आइडिया बोर्ड के एग्जाम में कैसे लिखेंगे इसके बारे में हमें कुछ पता नहीं है। तो राइट एंड सेंट्रल आइडिया, तो आप पहले क्वेश्चन नंबर अच्छे से डालिएगा। डालने, डालने के बाद फायर एंड आइस पे लिखना है, तो यहाँ पे लिखिएगा फायर एंड आइस, लिखिएगा फायर and ice, पूरा अच्छे से हेडिंग डाल लीजिएगा। लिखने के बाद फ्रेंड्स क्या करना है आपको, बस अब पैराग्राफ उठा लीजिएगा, कोई ना कोई जो पैराग्राफ आपको बताए हैं उसी पैराग्राफ में से इसका आंसर आप लिख दीजिएगा, ठीक है। जैसे पैराग्राफ बताए थे ना आपको, वही पैराग्राफ आप क्या कीजिएगा कि इसमें आप उतार लीजिएगा। जैसे यहाँ पे पैराग्राफ है, चलिए बता देते हैं आपको, वही पैराग्राफ बीच में से कहीं से उठाइएगा, हेडिंग पर सेंट्रल आइडिया का फायर एंड आइस डाल दीजिएगा इस तरह। डालने के बाद और इसमें से पैराग्राफ में से कहीं से बीच से उठा उठा के एक पेज लिख दीजिएगा, एक पेज आधा पेज लिख दीजिएगा, ठीक है। आपको यदि ये कितने नंबर का रहेगा आपका, देखिए आपका जो नंबर रहेगा आपका तीन नंबर का रहेगा ना, ये तीन नंबर का रहेगा, तो तीन नंबर में आपको कहीं एक नंबर या दो नंबर या अच्छा एग्जाम में मिल गया तो एक दो नंबर आराम से दे देगा आपको, ठीक है। तो देखिए फ्रेंड्स जितने भी प्रश्न है इसी तरह आप प्रश्न से ही आंसर आप बोर्ड के एग्जाम में लगा लीजिएगा, लिख दीजिएगा सब, ठीक है। जैसे यहाँ पे दिया what did the doctor do the crude trick, अब इसके बारे में कुछ नहीं पता है, तो इसका दो शब्द ये, ये छोड़ दीजिएगा स्टार्टिंग का और लिखिएगा यहाँ से लेकर पूरा यहाँ तक लिखिएगा और पैराग्राफ में से कोई एक दो लाइन उठा के लिख दिया कीजिए, ठीक है। तीन नंबर का रहेगा तो एक नंबर दो नंबर एग्जामिनर जरूर हर प्रश्न पे दे देगा आपको, एक, एक, एक नंबर भी मिलेगा, तो आप अच्छे नंबरों से बोर्ड के एग्जाम में आसानी से पास हो सकते हैं, ठीक है फ्रेंड्स। तो वीडियो आपको पसंद आए तो फ्रेंड्स आपको ये वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा, और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें।